हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं क्राउन के इस सीरीज में। आज की क्लास में हम बात करेंगे क्राउन के अध्याय 14, जिसका नाम है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्राउन के कंसेप्ट के तहत जितना बातें दिया हुआ है इस पर पूर्ण रूप से प्रकाश डालते हुए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी गतिविधियाँ गतिविधियाँ केंद्र सरकार, राज्य सरकार, उच्चतर शैक्षणिक क्षेत्र, सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र के उद्यमों आदि समेत एक विस्तृत ढांचे के अंतर्गत संचालित किया जाता है। देखिए, मेरे ख्याल से अक्सर बात किया जाए विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में तो सबको ये बात मालूम होगा कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी जितना आईआईटी होता है सब में इसका प्रयोग किया जाता है। उसके अलावा आईआईएससी होता है उसमें भी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के संबंधित क्रियाकलापों को किया जाता है। तो वहीं यहाँ पर बोल रहा है कि चाहे केंद्र सरकार को ले लीजिए या फिर राज्य सरकार को ले लीजिए, राज्य सरकार भी बहुत सारे विज्ञान और प्रौद्योगिकी की कार्य कर रही है। उच्चतर जो शैक्षणिक क्षेत्र है उसके अलावा सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के इत्यादि सभी जगहों पर आजकल विज्ञान और प्रौद्योगिकी का प्रयोग हो रहा है। यहाँ तक कि छोटे-छोटे इंसान भी अब क्या कर रहा है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का सहारा ले रहा है, तभी तो रोबोट बना दे रहा है, कोई कोई टैक्सी में हेलीकॉप्टर फिट कर दे रहा है, ठीक है ना। यह सब विज्ञान और प्रौद्योगिकी का ही then है, ठीक है। चलिए भारत में नीति के बारे में बात करते हैं, विज्ञान और प्रौद्योगिकी संबंधित नीति के बारे में। तो देखिए क्या बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि एक जो नीति लाया गया था 2003 में भारत सरकार के द्वारा, ये नीति क्या कहती है इसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिएगा, बोला जा रहा है कि यह नीति विज्ञान और प्रौद्योगिकी के भावी कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार करने के उद्देश्य से लागू किया गया। मतलब विज्ञान और प्रौद्योगिकी किस मुद्दे से जुड़ा होना चाहिए, इसका क्या रूपरेखा होना चाहिए, इसी के लिए केंद्र सरकार 2003 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी नीति को लागू किया था, ठीक है। इस नीति में विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रशासन के प्रति, विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रशासन के प्रति रवैया, मौजूदा भौतिक तथा ज्ञान संसाधनों के उचित इस्तेमाल, प्राकृतिक आपदाओं के प्रबंधन, नई प्रौद्योगिकी का विकास, बौद्धिक संपदा का सृजन, प्रबंधन तथा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लाभों और उपयोगों के बारे में आम जनता के बीच जागृति पैदा करने की रूपरेखा बनाई गई है। मतलब देखिए, इसका उद्देश्य बोला जाए कि किस लिए यह नीति बनाया गया, तो इसमें कुछ है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताया जा रहा है। जैसे देखिए, नए प्रौद्योगिकी का विकास कीजिए। अब नए प्रौद्योगिकी का विकास करने का मतलब समझ रहे हैं, जैसे मान लीजिए सिंपली हम आपको बताएं कि पहले काम इंसान करता था, बहुत समय लगता था उसमें, अब प्रौद्योगिकी के द्वारा, मशीन द्वारा काम कराया जा रहा है, तो यह नया टेक्निक का खोज हो गया। उसके अलावा जो ज्ञान के संसाधन है उसमें उचित विकास करने के लिए मौजूदा और भौतिक ज्ञान के जो संसाधन है, उसके अलावा जो प्रशासन है उसकी रवैया को जानकारी प्राप्त करने के लिए, साथ ही साथ बौद्धिक संपदा के सृजन इत्यादि में विज्ञान और जो प्रौद्योगिकी है इसको जागृति पैदा करने के लिए, लोगों के मन में जागृति पैदा करने के लिए यह लाया गया था, ठीक है ना। अब बात करते हैं आगे, तो आगे क्या है, आगे है परमाणु ऊर्जा के बारे में बात किया जाएगा, ठीक है ना। तो परमाणु ऊर्जा के बारे में क्या बोला जा रहा है कि भारत में परमाणु ऊर्जा क्षेत्र के अनुसंधान एवं विकास की आधारशिला डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने रखी थी। मतलब सिंपली बात करें कि परमाणु ऊर्जा बनाया जाता है, परमाणु ऊर्जा कैसे बनाया जाता है तो आपको मालूम ही होगा कि यूरेनियम को लिया जाता है, जितना भी रेडियो एक्टिव पदार्थ होता है सबको विखंडन करके परमाणु ऊर्जा बनाया जाता है भारत में। तो परमाणु ऊर्जा से संबंधित कोई खोज हो, इस खोज का विकास का आधारशिला भारत में सबसे पहले किसी ने रखा था तो वह कौन थे? वह थे डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा थे, ठीक है ना। इसलिए इनको भारत में परमाणु ऊर्जा क्षेत्र का पिता भी कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे बोला जा रहा है कि परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए 15 अप्रैल 1948 को परमाणु ऊर्जा अधिनियम पारित किया गया। अब देखिए परमाणु ऊर्जा है तो आपको मालूम ही होगा परमाणु ऊर्जा बहुत खतरनाक होता है। जैसे सिंपली एक किलो यूरेनियम भड़का दिया जाए ना तो आधा भारत को समाप्त करने के लिए वो काफ़ी होगा मेरे ख्याल से एक किलो यूरेनियम। तो देखिए उसमें इतना ना ज़्यादा होता है ना ऊर्जा कि यदि उसको शांतिपूर्वक इस्तेमाल नहीं किया गया ना तो एकदम विनाश ला देगा, एकदम कहर ढा देगा। इसलिए बोला गया है ना कि उस ऊर्जा को शांतिपूर्ण उपयोग करने से से जिसे किसी को नुकसान ना पहुंचे, शांतिपूर्ण उपयोग करने के लिए 15 अगस्त 1948 को परमाणु ऊर्जा अधिनियम पारित किया गया कि इस तरह से ऊर्जा का निर्माण करना वैध है और दूसरा तरह से या दूसरा उद्देश्य के लिए आप ऊर्जा का निर्माण करिएगा करिएगा तो क्या हो जाएगा ना, वो आपको दंडित किया जा सकता है, यह अधिनियम यही बताता है, ठीक है। अब देखिए तो याद रखना है अधिनियम कब पारित हुआ तो 15 अप्रैल 1948 को भारत सरकार के द्वारा परमाणु ऊर्जा अधिनियम पारित हुआ, ठीक है। फिर उसके चार पाँच माह के बाद 10 अगस्त 1948 को जो भाभा जी थे, इन्हीं भाभा जी की अध्यक्षता में परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ। परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ। तो दोनों प्रश्न को क्लियर रखना है। पहला जो है वह अधिनियम है, वह एक्ट है जो 48 में ही पारित हो रहा है, और जो आयोग बना है यह भी 48 में ही बन रहा है, बस चार पाँच महीना का इसमें अंतर है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं आगे। तो आगे जो हमारा प्रश्न है, आगे प्रश्न है कि 3 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को, 3 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को क्या हो रहा है, परमाणु ऊर्जा विभाग का गठन किया जा रहा है। देखिए पहले आयोग है और आयोग का मतलब समझ रहे हैं एक कमेटी है, कमेटी, और विभाग का मतलब हो गया कि एक ब्रांच बना दिया गया, ठीक है ना। परमाणु ऊर्जा विभाग का एक भारत सरकार के अंतर्गत एक ब्रांच बना दिया गया जो कि परमाणु ऊर्जा आयोग के अधीन कार्य करता है। मतलब यही जो आयोग है या यही जो संगठन है या फिर यही जो समिति है, वही इस विभाग का क्या होता है ना, इस विभाग को नियंत्रित करता है। मतलब इसी विभाग के देख रेख में यह जो विभाग है वह काम करती है, ठीक है। अब देखिए, और प्रधानमंत्री के तत्वावधान में इसके कार्यों का, कार्यक्रमों का संचालन किया जाता है। मतलब सिंपली बोल दिया जाए कि परमाणु ऊर्जा जो विभाग है वह विभाग का हेड कौन होता है, तो भारत का प्राइम मिनिस्टर ही परमाणु ऊर्जा विभाग का हेड रहता है। और परमाणु ऊर्जा आयोग का जितना भी सदस्य होते हैं, जितना भी मेंबर होते हैं, उन्हीं की देख रेख में यह विभाग कार्य करता है, ठीक है ना।
अब बात किया जाए आगे नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम, तो नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम तो सबसे पहले आपको मालूम ही होगा कि नाभिकीय ऊर्जा क्या है। जिनको नहीं मालूम है उसको हम बता देते हैं कि नाभिकीय ऊर्जा क्या है। तो देखिए नाभिक होता है, उसमें बहुत सारा ऊर्जा होता है और उसको तोड़ा जाता है या फिर एक नाभिक को दूसरे नाभिक में बदला जाता है तो बहुत सारे ऊर्जा निकलता है, उसी को नाभिकीय ऊर्जा कहा जाता है, ठीक है ना। तो देखिए आगे बोला जा रहा है इसमें नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम के बारे में। तो देखिए भारत में नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम तीन चरणों में चल रहा है, ठीक है। सबसे पहला चरण, इसमें बताया जाएगा कि इसका शुरुआत कब से हुआ है। तो देखिएगा इस चरण में इस चरण में दाबित गुरुजल रिएक्टरों और उससे जुड़े ईंधन चक्र के लिए विद्या को स्थापित किया गया था। यहाँ पर विद्या है, विद्या इसी को स्थापित किया गया था। रिएक्टर और उनसे जुड़े चक्रों के लिए विद्या को स्थापित किया गया था। इन रिएक्टरों में यूरेनियम को ईंधन के रूप में प्रयोग तथा गुरुजल को मॉडरेटर और कूलर के रूप में प्रयोग किया गया था, ठीक है ना। तो प्रथम चरण में आपको याद रखना है कि जो रिएक्टर स्थापित किया गया था उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है विद्या, विद्या नाम है उसका। इस रिएक्टर का प्रथम चरण में जो भारत स्थापित हुआ था भारत में। और इस विद्या में आपको याद रखना है कि किस ईंधन का प्रयोग किया गया था, तो यूरेनियम का प्रयोग किया गया था। और मॉडरेटर के रूप में गुरुजल, गुरुजल का मतलब भारी जल होता है, तो उसका प्रयोग किया गया था। और कूलर के रूप में किसका प्रयोग किया गया था, तो कूलर के रूप में भी गुरुजल का प्रयोग किया गया था। अब हम बात करते हैं दूसरा चरण में। तो दूसरा चरण में देखिए इसमें फास्ट ब्रिगेड रिएक्टर, किस चीज, कौन रिएक्टर, तो फास्ट ब्रिगेड रिएक्टर। क्या बोला जा रहा है कि इसमें फास्ट ब्रीडर रिएक्टर बनाने का प्रावधान किया गया, मतलब उससे ज़्यादा तकनीक वाला यह रिएक्टर था। और इसके साथ पुनः संस्करण क्षेत्र और प्लूटोनियम आधारित ईंधन संवितरण क्षेत्र भी होता था, ठीक है ना, क्षेत्र भी होता था, होंगे नहीं, होता था, ठीक है। तो याद रखना है कि दूसरा चरण में जो बना था उसमें फास्ट ब्रिगेड रिएक्टर बनाया गया था और इसके साथ उसमें किस चीज़ का व्यवस्था किया गया था, तो पुनर्संस्करण क्षेत्र का, और ईंधन अब उसमें जो डाला जाने लगा वह था प्लूटोनियम आधारित ईंधन संविचरण क्षेत्र भी था, ठीक है। अब देखिए प्लूटोनियम को यूरेनियम 238 के विखंडन से प्राप्त किया जाता है, ठीक है ना। मतलब यूरेनियम 238 का जब विखंडन होता है तो अब क्या बनता है, प्लूटोनियम बनता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं तीसरे चरण के बारे में। तो यह जो चरण थी, यह चरण चरण जो थी यह थोरियम यूरेनियम 233 चक्र पर आधारित है। किस चक्र पर आधारित है, तो यह थोरियम यूरेनियम 233 चक्र पर आधारित है। यूरेनियम 233 को थोरियम के विकिरणों से हासिल किया जाता है। मतलब यूरेनियम का जब रेडिएशन चालू होता है तब किस चीज़ का निर्माण होता है, तो थोरियम का निर्माण होता है। वहीं बोला गया है कि थोरियम को किस रूप में किससे प्राप्त किया जाता है, तो यूरेनियम से ही प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर तीन गो नाभिकीय कार्य संबंधित, नाभिकीय ऊर्जा से संबंधित भारत में कार्य हुआ है अभी तक, ठीक है। अब देखिए परमाणु ऊर्जा विभाग के बारे में, तो भारत में परमाणु ऊर्जा विभाग से संबंधित जितना संगठन है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डाटा बन जाती है। सीधे यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन का पैटर्न कैसा रहता है तो देखिए, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है, इसको शॉर्टकट में बार्क कहा जाता है। तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है यह महाराष्ट्र के जो मुंबई है, मुंबई, उसी मुंबई के ट्राम्बे में स्थित है। भाभा परमाणु रिएक्टर जो है कहाँ पर है, रिएक्टर नहीं, अनुसंधान केंद्र कहाँ है, ट्राम्बे में है। अब देखिए इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र, तो इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र यह तमिलनाडु के कलम्बकम में है, तमिलनाडु के कलम्बकम में है। उसके बाद है centre for advance technology, centre for advance technology यह कहाँ है, तो मध्य प्रदेश के इंदौर में है, इंदौर में है सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी। उसके बाद है atomic mineral division, atomic mineral division, mineral division यह हैदराबाद में है, हैदराबाद में। उसके बाद है variable energy cyclotron centre, variable energy cyclotron centre यह कोलकाता में है, कोलकाता में है। उसके बाद नेक्स्ट है, तो देखिए यहाँ पर यह सब किससे संबंधित है, तो यह परमाणु अनुसंधान और विभाग संगठन से संबंधित है। उसके बाद सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ अन्य संस्था है जिसे पूछा जाता है कि सीधे बताइए यह कहाँ पर है, तो uranium corporation of India limited, uranium corporation of India limited है, यह जादूगोंडा में है, जादूगोंडा। और जादूगोंडा कहाँ पड़ता है, तो झारखंड में पड़ता है, झारखंड में। उसके बाद है nuclear power corporation of India, nuclear power corporation of India limited, तो ये महाराष्ट्र के मुंबई में है, महाराष्ट्र के मुंबई में है। उसके बाद है इंडिया रेयर अर्थ लिमिटेड कहाँ पर है, तो महाराष्ट्र के मुंबई में है। इंडिया रेयर अर्थ लिमिटेड कहाँ पर है, महाराष्ट्र के मुंबई में। और भारी जल बोर्ड, भारी जल बोर्ड कहाँ पर है, भारी जल बोर्ड या मुंबई में है। दोस्तों इसको किसी हालत में याद करना पड़ेगा क्योंकि ये रटने वाला चीज़ है, समझने वाला चीज़ तो है ही नहीं कि कोई इसको समझा सकता है। यह सब केंद्र है, यह सब अनुसंधान है, एग्जाम में सीधे क्वेश्चन बनता है, बताइए यह कहाँ है, ठीक है ना। अब देखिए आगे बात करते हैं electronic corporation of India limited, यह कहाँ पर है, electronic corporation of India limited तो आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में है। अगला है नाभिकीय ईंधन कॉम्प्लेक्स, नाभिकीय ईंधन कॉम्प्लेक्स यह हैदराबाद में ही स्थित है, नाभिकीय ईंधन कॉम्प्लेक्स तो यह हैदराबाद में स्थित है। उसके बाद है board of radiation, board of radiation and isotopes technology संस्थान कहाँ है, तो board of radiation and isotopes technology संस्था जो है यह मुंबई में है। अब है पूर्ण सहायता प्राप्त संस्था, पूर्ण सहायता प्राप्त का मतलब इसमें कुछ निजी क्षेत्रों का भी हिस्सेदारी आ जाएगा, निजी क्षेत्रों का भी हिस्सेदारी आ जाएगा। तो देखिए Tata institute of fundamental research, Tata institute of fundamental research है, यह मुंबई में है, मुंबई में है। उसके बाद है Saha institute of nuclear physics कहाँ पर है, तो Saha इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर फिजिक्स है, यह कोलकाता में है, कोलकाता में है। उसके बाद है तीसरा नंबर कि इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर फिजिक्स, ऊपर देखिएगा Saha institute of nuclear physics है और यहाँ पर सिर्फ इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर फिजिक्स है, यह उड़ीसा के भुवनेश्वर में पड़ता है, उड़ीसा के भुवनेश्वर में पड़ता है। उसके बाद है institute for plasma research, institute for plasma research यह अहमदाबाद में है, अहमदाबाद में। उसके बाद है Mehta institute of maths and physics, Mehta institute of math and physics यह कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में उपस्थित है, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में उपस्थित है। अब बात करते हैं शोध रिएक्टर के बारे में, ठीक है ना। शोध रिएक्टर के बारे में तो बोला, बोला जा रहा है कि परमाणु ऊर्जा विभाग द्वारा लगाए गए शोध रिएक्टर का विकास इस प्रकार हुआ है। यह सब क्या है? शोध रिएक्टर है, ठीक है। तो देखिए शोध रिएक्टर का एक तरफ नाम दिया हुआ है, एक तरफ है कहाँ पर है उसका दिया हुआ है, फिर निर्माण वर्ष दिया है गया है और क्षमता दिया गया है, उसमें किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है यह भी दिया गया है, ठीक है। तो देखिए इसमें सब कुछ ठीक है, लेकिन क्षमता के बारे में नहीं देखा जाएगा। क्षमता आ, मेरे अनुसार, मेरे मतलब अनुमान से लग रहा है कि क्षमता बेकार हो जाएगा, बाकी और सब ठीक है। तो एक एक करके देख लेते हैं। इसमें देखिए प्रथम स्थान पर अप्सरा है। अप्सरा, अप्सरा कहाँ पर है? तो अप्सरा मुंबई के ट्राम्बे में है, मुंबई के ट्राम्बे में। साथ ही साथ इसका स्थापना कब हुआ है? तो इसका स्थापना हुआ है अप्सरा का या उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ है, पैंसठ में। और बात कर लेते हैं कि इसमें ईंधन का किसका प्रयोग किया जाता है, तो इसमें ईंधन लगता है एनरिच यूरेनियम, एल्युमिनियम का मिश्र धातु का प्रयोग होता है। एनरिच यूरेनियम और एल्युमिनियम का मिश्र धातु का प्रयोग होता है। उसके बाद है साइरस। साइरस कहाँ पर है? तो यह भी ट्राम्बे में है, साइरस ट्राम्बे में है। उसके बाद जर्लिना, जर्लिना है, यह भी ट्राम्बे में है। तो साइरस जर्लिना दोनों ट्राम्बे में है। साइरस का जो स्थापना हुआ है 1960 में हुआ है, 1960 में। और जो जर्लिना है यह 1961 में, जर्लिना है 1961 में। और इसमें भी यूरेनियम लगता है, जर्लिना में भी यूरेनियम लगता है। मतलब साइरस और जर्लिना दोनों में ईंधन के रूप में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए पूर्णिमा वन टू थ्री कहिए या वन सी थ्री कहिए, पूर्णिमा वन टू थ्री ये कहाँ पर है? पूर्णिमा वन टू थ्री तो यह ट्राम्बे में है। जो वन का स्थापना हुआ है वो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है, जो टू का स्थापना हुआ है वो उन्नीस सौ अस्सी में हुआ है, और जो थ्री का स्थापना हुआ है ये उन्नीस सौ नब्बे में हुआ है। तो पूर्णिमा का जितना है तीन गो, ये तीनों कहाँ पर है? ट्राम्बे में है। अब इसमें किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें यूरेनियम, प्लूटोनियम और यूरेनियम दोनों का प्रयोग किया जाता है, प्लूटोनियम और यूरेनियम दोनों का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद है ध्रुव, ध्रुव तो ध्रुव भी ट्राम्बे में है। इसका स्थापना कब होता है ध्रुव का? तो ध्रुव का स्थापना उन्नीस सौ पचासी में होता है, उन्नीस सौ पचासी में होता है ध्रुव का स्थापना। और इसमें ईंधन के रूप में किसका प्रयोग होता है? तो यूरेनियम का ही प्रयोग होता है, यूरेनियम का ही। उसके बाद है कामिनी। तो कामिनी क्या है? तो कामिनी कलम्पकम में है, उन्नीस सौ संतानवे में इसका स्थापना हुआ है। और यूरेनियम 233 प्लस एल्युमिनियम का मिश्र धातु का प्रयोग होता है। साथ ही साथ इसका एक रिकॉर्ड है, यह भारत का प्रथम फास्ट ब्रीडर न्यूट्रॉन रिएक्टर है, फास्ट ब्रीडर न्यूट्रॉन रिएक्टर है कौन? कामनी। अब उसके बाद बात करते हैं फास्ट ब्रीडर परीक्षण रिएक्टर, फास्ट ब्रिगेड ब्रीडर परीक्षण जो रिएक्टर है यह कहाँ पर है? तो यह कलम्पकम में है। कब स्थापना हो रहा है? तो उन्नीस सौ पचासी में हो रहा है। किसका प्रयोग किया जाता है? तो प्रयोग किया जाता है uranium carbide plus plutonium carbide का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं आगे के पॉइंटों पर, तो देखिएगा ऊपर जितना नाम दिया गया है उसमें जो जर्लिना है, या जर्लिना ने उन्नीस सौ चौरासी में काम करना बंद कर दिया, माने खराब हो गया, ठीक है ना, खराब हो गया। और पूर्णिमा श्रृंखला की जगह कामनी ने ले लिया, मतलब पूर्णिमा का भी अब देहांत हो गया है, मतलब वो भी अब खत्म हो चुका है और उसके जगह पर कामनी को लाया गया है। आगे देखिए, यह केवल प्रौद्योगिकी रिएक्टर है, इसलिए इसे जीरो पावर रिएक्टर भी कहा गया है। प्रौद्योगिकी रिएक्टर है, सॉरी प्रौद्योगिकी नहीं, प्रायोगिक रिएक्टर है, प्रायोगिक रिएक्टर है। यह केवल प्रायोगिक रिएक्टर है जिन्हें जीरो पावर रिएक्टर भी कहा जाता है। अब देखिए भारत में परमाणु ऊर्जा के उत्पादन संबंधित कार्यक्रम, तो भारत में परमाणु ऊर्जा के उत्पादन संबंधित कार्यक्रम, तो आगे देखिए क्या बोला जा रहा है कि भारत में परमाणु ऊर्जा निगम लिमिटेड नाभिकीय ऊर्जा क्षेत्रों की जिम्मेदारी संभालने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है। देखिएगा जो परमाणु ऊर्जा उत्पादन निगम लिमिटेड है यह क्या है, एक कंपनी है जो कौन कार्य करती है, तो नाभिकीय ऊर्जा क्षेत्रों की जिम्मेदारी संभालती है, मतलब इन क्षेत्रों को चलाती है, ठीक है। फिर यहाँ पर कुछ रिएक्टर है जिसके बारे में बात कर लिया जाए तो Tarapur first and second, Tarapur first and second या कहाँ पर है, तो यह महाराष्ट्र में है, ठीक है, महाराष्ट्र में है। और यह किस प्रकार का रिएक्टर है, तो यह बॉइलिंग वाटर रिएक्टर है, मतलब पहले इसमें वाटर को बॉयल किया जाता है और उस स्टीम के कारण, भाप के कारण ही यह रिएक्टर चलता है। इसकी स्थापना है यह उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, तारापुर फर्स्ट और सेकंड दोनों का। उसके बाद रावत भाटा वन टू थ्री फोर, तो Rawat Bhata one two three four है, यह राजस्थान में है। और कैसे चलता है, तो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है, हैवी वाटर मतलब भारी जल से इस पर प्रेशर मारा जाता है तब यह चलता है। इसका स्थापना देखिए तो यहाँ पर बासठ, बिरासी और निन्यानवे, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बिरासी और निन्यानवे, तीन काल में वन टू थ्री फोर का स्थापना हुआ है। उसके बाद देखिए मद्रास में है कौन, तो मद्रास में है जो उसका नाम है कलम्पकम। तो इसमें कलम्पकम फर्स्ट एंड सेकंड है और मद्रास से तो आप समझिए गए होंगे कि वो तमिलनाडु स्टेट में पड़ता है। इसमें भी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है, या यह भी क्या है, तो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर है। इसमें जो स्थापना हुआ है वन का चौरासी में और जो सेकंड का हुआ है वह छियासी में हुआ है, छियासी में। उसके बाद है नरोरा, नरोरा कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश के बुंदेल शहर में है। नरोरा में भी दो है, फर्स्ट एंड सेकंड, इसमें भी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर का प्रयोग होता है, ठीक है ना। और जो वन का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में और टू का स्थापना हुआ था वो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में। उसके बाद है काकरा पार, काकरा पार है वन एंड टू, तो काकरा पार है तो ये कहाँ पर है, गुजरात के सूरत में उपस्थित है। इसमें भी heavy water pressurised heavy water का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना।
फर्स्ट का स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में। और सेकंड का स्थापना कब हुआ? तो उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ, उन्नीस सौ पंचानवे में। उसके बाद है कैगा। तो क्या है Kaiga first and second, Kaiga first and second. तो देखिए कैगा फर्स्ट एंड सेकंड जो है, तो कैगा कहाँ पर है? कर्नाटक में, यह भी उसी वैरायटी का है और 2000 में इसका स्थापना हुआ। तो यह सब तो हो चुका है, लेकिन कुछ है जो निर्माणाधीन है, निर्माणाधीन है। तो निर्माणाधीन में कौन-कौन है इसको सलट लेते हैं। तो कैगा है, तो कैगा कहाँ पर है? तो कैगा जो है यह कर्नाटक में है। उसके बाद रावत भट्टा कहाँ पर है? रावत भट्टा राजस्थान में है, राजस्थान में तारापुर में एक और जिसका निर्माण हो रहा है, तारापुर महाराष्ट्र में है। और कुंडनकुलम जो है यह रूस की सहायता से बन रहा है। क्वेश्चन बन सकता है कुंडनकुलम किसकी सहायता से निर्माणाधीन है? तो वह रूस के, और कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में। और यहाँ पर जो चारों का चारों है यह एक ही प्रकार का है, मतलब हैवी वाटर से इस पर प्रेशर डाला जाएगा। अब हम बात करते हैं निर्माण हेतु संतुति मतलब स्वीकृति, ठीक है ना, जिसकी स्वीकृति मिल चुकी है बनाने के लिए लेकिन अभी तक नहीं बना है या नहीं बन रहा है, बस स्वीकृति मिल चुकी है। तो जैतपुर जो महाराष्ट्र के रत्नागिरी में उपस्थित है, ठीक है ना, जैतपुर जो कहाँ है? महाराष्ट्र के रत्नागिरी में उपस्थित है। यह फ्रांस के सहयोग से बनाया जाएगा। किसके सहयोग से? फ्रांस के सहयोग से। अब बात करते हैं भारत के परमाणु परमाणु प्रशिक्षण के बारे में, परमाणु प्रशिक्षण के बारे में। तो देखिए विश्व का प्रथम परमाणु प्रशिक्षण अमेरिका के द्वारा व्हाइट सैंड में, व्हाइट सैंड में उन्नीस सौ पैंतालीस में किया गया। व्हाइट सैंड में कब किया गया? उन्नीस सौ पैंतालीस में किया गया प्रथम परमाणु का प्रशिक्षण, माने टेस्ट किया गया परमाणु को, ठीक है। भारत ने अपना प्रथम परमाणु प्रशिक्षण 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया। कहाँ पर किया? तो राजस्थान के पोखरण में है, पोखरण में किया। और पोखरण कहाँ पर है? तो राजस्थान के जैसलमेर जिले में है। तो ठीक है, भारत अपना पहला परमाणु प्रशिक्षण कब किया? तो 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया, ठीक है। आगे देखिए, ये जो परमाणु परीक्षण हुआ था इसमें किस परमाणु का प्रयोग किया गया था? तो इसमें 12 किलो टन क्षमता, 12 किलो टन क्षमता वाले प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। मतलब यह 12 किलो क्षमता वाले बम में किस परमाणु का प्रयोग किया गया था? तो प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। आगे भारत सेकंड अपना परमाणु प्रशिक्षण कब किया? तो भारत ने अपना दूसरा परमाणु प्रशिक्षण ग्यारह प्लस मतलब सेकंड वाले में दो गो परमाणु का प्रशिक्षण किया गया था। तो एक का ग्यारह मई को और दूसरा का तेरह मई को, जी वो उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था, ठीक है ना, अंठानवे में हुआ था। और इस ऑपरेशन शक्ति मतलब इसका नाम क्या रखा गया? देखिए फर्स्ट का नाम है ना, या स्माइलिंग बुद्धा नाम रखा गया था। और जो सेकंड का नाम है इसका ऑपरेशन शक्ति, ऑपरेशन शक्ति अंठानवे के नाम से पोखरण में किया गया। मतलब दोनों का प्रशिक्षण कहाँ पर किया गया था? पोखरण में किया गया था, ठीक है ना।
अब देखिए इसमें पाँच नाभिकीय परीक्षण किए गए थे, मतलब दो दिन को मिलाकर पाँच गो नाभिक का परीक्षण किया गया था, ठीक है ना। इस परीक्षण को कराने वाले जो टीम थे उसमें doctor APJ Abdul Kalam, doctor A Kakodkar, बस कलाम साहब का नाम याद रखिएगा। साथ ही साथ ए काकाडोकर जो, और साथ ही साथ कौन थे इसका निदेशक थे B S R C, B S R C और डॉक्टर आर चिदम्बरम उस समय अध्यक्ष थे परमाणु ऊर्जा आयोग के। तो यह चार लोग सम्मिलित थे, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जो सेकंड ऑपरेशन का नाम है क्या, तो ऑपरेशन शक्ति अंठानवे, इसमें जो चार गो परमाणु, सॉरी पांच गो परमाणु का प्रशिक्षण किया गया था उसमें बताया गया है, ठीक है ना। तो देखिए एक किया गया था ग्यारह मई को और एक किया गया था तेरह मई को। तो ग्यारह मई में देखिए एक ग्यारह मई को जो किया गया है उसमें क्या बताया गया, उसकी प्रकृति कैसी थी, प्रक्रिया कैसी थी, तो वह ताप नाभिकीय था, ताप नाभिकीय था। और जो सेकंड हुआ था ग्यारह मई को वह विखंडन पर उसका आधारित था, विखंडन पर आधारित था। उसके बाद आगे देखिए ग्यारह मई को जो तीसरा था, तीसरा था वो सब किलोटन वैरायटी का था, सब किलोटन वैरायटी का। और तेरह मई को दो किया गया था और दोनों सब किलोटन वैरायटी का था, ठीक है ना। अब हम बात करेंगे भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम के बारे में। भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम में तो देखिए भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम आरंभ हुआ तो जब विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन किया गया। तो भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम कब आरंभ हुआ, तो भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम उन्नीस सौ बासठ में आरंभ हुआ विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में जब अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन किया गया, ठीक है ना, बासठ में। अब बात करते हैं आगे। आगे देखिए तो उन्नीस सौ तिरसठ में, मतलब एक साल के बाद थुम्बा भूमध्यरेखीय रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र स्थापित हुआ। थुम्बा भूमध्यरेखीय रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र स्थापित हुआ और ये कहाँ पर है, तो तिरुवनंतपुरम में है। और तिरुवनंतपुरम कहाँ पड़ता है, तो केरल में पड़ता है, ठीक है ना। तो देखिए उन्नीस सौ तिरसठ में क्या हुआ था, थुम्बा भूमध्यरेखीय रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र स्थापित किया गया, जहां से अमेरिका के द्वारा, अमेरिका के द्वारा दिया गया पहला साउंडिंग रॉकेट, अमेरिका को दिया, अमेरिका दिया था भारत को पहला साउंडिंग रॉकेट जिसका नाम था नाइक एपास। नाइक एपास इसी को अंतरिक्ष में भेजा गया या प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है। तो पहला रॉकेट भारत कौन भेजा, तो उसका नाम है नाइक एपास। और कब भेजा, तो उन्नीस सौ तिरसठ में भेजा। और कहाँ से भेजा, तो थुम्बा से भेजा, थुम्बा से। और थुम्बा कहाँ पर है, तो तिरुवनंतपुरम केरल में है। अब देखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति को पुनर्गठित करके, किसको, तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति को फिर से गठन किया गया, ठीक है ना। और इसको गठन करके भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन उसको बना दिया गया, जिसका नाम शॉर्टकट में इसरो रखा जाता है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, पहले यह समिति था, अब उसको संगठन का रूप दे दिया गया, ठीक है ना।
अब देखिए उन्नीस सौ बहत्तर में अंतरिक्ष विभाग और अंतरिक्ष आयोग की स्थापना हुई। अंतरिक्ष विभाग और अंतरिक्ष आयोग का स्थापना कब हुआ? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। अब देखिए भारत में अंतरिक्ष अनुसंधान से समिति संबंधित जितना भी स्थान है, जितना भी विभाग है, वो सबको हम यहाँ पर पुस्तक के माध्यम से कवर कर रहे हैं। तो देखिए पहला है राष्ट्रीय सुदूर संवेदन एजेंसी। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन एजेंसी यह कहाँ पर है? हैदराबाद में है। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन एजेंसी कहाँ पर है? तो हैदराबाद में है। उसके बाद है राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी। राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी यह कहाँ पर है? बेंगलुरु में है, बेंगलुरु में है। उसके बाद है भौतिक, उसके बाद है भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला। तो भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला यह कहाँ पर है? तो यह अहमदाबाद में है, अहमदाबाद में। उसके बाद है कि राष्ट्रीय मध्यमंडल, राष्ट्रीय मध्यमंडल समताप मंडल तिरुपति भारी शोभ मंडल रडार सुविधा, यह क्या बोला जा रहा है? बोला जा रहा है कि राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी यह बेंगलुरु में है, ठीक है ना, बेंगलुरु में है। उसके बाद बोला जा रहा है कि भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में है, अहमदाबाद में है। उसके बाद बोला जा रहा है कि राष्ट्रीय मध्यमंडल समताप मंडल या तिरुपति में है, जो भारी क्षोभ मंडल रडार सुविधा प्रदान कराता है, ठीक है। उसके बाद देखिए कॉलेज ऑफ सैटेलाइट कम्युनिकेशन ये अहमदाबाद में है। College college of satellite communication Ahmedabad में है, अहमदाबाद टेक्नोलॉजी में है यहाँ, ठीक है ना। उसके बाद देखिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अंतर्गत निम्न संस्थाएं आती हैं। क्या आती है? निम्न संस्थाएं आती हैं। तो अब कौन कौन आता है? जो तो देखिए पहला है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र ये कहाँ पर है? तो यह श्रीहरिकोटा में है, श्रीहरिकोटा में। उसके बाद है कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र तो यह तिरुवनंतपुरम में है, तिरुवनंतपुरम में। और इसरो उपग्रह केंद्र, तो इसरो उपग्रह केंद्र मतलब यहाँ पर उपग्रह का डिजाइनिंग होता है, तो यह बेंगलुरु में है। उसके बाद प्रधान नियंत्रण सुविधा केंद्र, मतलब यहाँ से जो सैटेलाइट होता है उसको नियंत्रित किया जाता है, तो प्रधान नियंत्रण सुविधा केंद्र यह कर्नाटक के हासन में है, कर्नाटक के हासन में है। उसके बाद है अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र तो ये अहमदाबाद में है। उसके बाद है विकास तथा शैक्षिक, शैक्षिक संचार यूनिट कहाँ पर है? शैक्षिक संचार यूनिट तो यह अहमदाबाद में है, अहमदाबाद में है। उसके बाद द्रव संचालित पद्धति केंद्र, तो द्रव संचालित पद्धति केंद्र यह महेंद्रगिरी में है, महेंद्रगिरी में। और इसरो जड़त्वीय प्रणाली यूनिट, इसरो जड़त्वीय प्रणाली यूनिट यह तिरुवनंतपुरम में है, तिरुवनंतपुरम में है। उसके बाद है इसरो दूरमापी निगरानी एवं नेटवर्क निदेशन नेटवर्क, तो यह कहाँ पर है? यह है बेंगलुरु में। अब देखते हैं कार्य, इस कार्य से संबंधित कुछ अन्य मुद्दे।
तो देखिए, भारत ने दो प्रमुख अंतरिक्ष प्रणालियों को स्थापित किया है। प्रमुख रूप से भारत कितने अंतरिक्ष प्रणालियों को स्थापित किया है? तो दो, जिसमें पहला है भारतीय राष्ट्रीय उपकरण, जिसको शॉर्टकट में इनसेट बोला जाता है, इनसेट प्रणाली। तो देखिए इस प्रणाली में क्या होता है, तो यह टेलीविजन प्रसारण मौसम सेवाओं से संबंधित है। टेलीविजन प्रसारण और मौसम सेवाओं से संबंधित है कौन? तो इनसेट। वर्तमान में सक्रिय उपग्रह कौन कौन है? तो इनसेट टू ई है, इनसेट थ्री ए है, इनसेट थ्री सी है, इनसेट थ्री ई है, जी सेट है, इत्यादि बहुत सारे हैं। उतना नाम याद रखना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए दूसरा जो प्रणाली है वह है भारतीय सुदूर संवेगी उपग्रह, जिसको शॉर्टकट में I R S कहा जाता है। तो उपग्रह प्रणाली, तो यह क्या करता है? यह प्राकृतिक संसाधनों को की निगरानी और प्रबंधन से संबंधित है, मतलब उसका देखरेख करता है। और कुछ सक्रिय आई ए आर है कौन कौन? टी ई एस है, रिसोर्स सेट फर्स्ट है, कार्टोसेट फर्स्ट है, I am S first है और रीसेट सेकंड इत्यादि है, ठीक है ना। अब देखिए अंतरिक्ष परिवहन प्रणालियाँ, तो अंतरिक्ष परिवहन प्रणालियाँ में क्या है? तो भारत में प्रक्षेपण यान विकास कार्यक्रम का प्रारंभ 1970 के दशक में प्रारंभ हुआ। प्रक्षेपण यान मतलब शॉर्टकट में बोले तो रॉकेट का विकास कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ? तो 1970 के दशक में हुआ। इसके अंतर्गत चार प्रणाली विकसित किया गया है। ये चारों का नाम आपको याद रखना पड़ेगा। एक का नाम है S L V three, S L V three जिसका फुल फॉर्म होता है satellite launcher vehicle, satellite launcher वाहन, ठीक है ना। तो इसे 1980 में विकसित किया गया। कब विकसित किया गया? तो 1980 में विकसित किया गया। अब देखिए वर्तमान में इस प्रक्षेपण कार्यक्रम को बंद कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। उसके बाद है सेकंड, तो सेकंड में है A S L V, A S L V अर्थात ए एस एल वी में augmented satellite launcher vehicle, augmented satellite launcher vehicle, तो यह वास्तव में एस एल वी थ्री का ही संवर्धित रूप है, मतलब उसका ही हाइब्रिड है। उसके बाद तीसरा है पी एस एल वी अर्थात polar satellite launcher vehicle, polar satellite launcher vehicle. तो इसमें क्या है? तो देखिए यह इसरो का प्रथम क्रियाशील प्रक्षेपण यान है। क्रियाशील मतलब इसरो का कार्य करने वाला प्रथम प्रक्षेपण यान है। यह 620 किलोमीटर सौर तुल्यकालिक उपग्रह कक्षा में 1600 किलोमीटर भार, 1600 किलोग्राम, ठीक है ना, 1600 किलोग्राम भार के उपग्रहों को और भूतुल्य भूतुल्य कालिक के हस्तांतरण कक्षा में 1050 किलो भार के उपग्रहों को प्रक्षेपित करने में सक्षम है, ठीक है ना। मतलब दो कक्षा का नाम लिया जा रहा है, एक सूर्य तुल्यकालिक ध्रुवीय कक्षा का, इसमें यह 1600 किलोग्राम भार वाले उपग्रह को स्थापित कर सकता है, और एक कक्षा है भूतुल्यकाली हस्तांतरण कक्षा, इसमें 1050 किलोग्राम भार वाले उपग्रह को स्थापित करने की क्षमता रखता है।
यह चार चरण वाला प्रक्षेपण यान है। इसके प्रथम और तृतीय चरण में ठोस ईंधन का प्रयोग मतलब ठोस प्रणोदक का प्रयोग किया जाता है। और प्रणोदक के रूप में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए प्रणोदक के रूप में प्रयोग किया जाता है हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाडाइन का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोक्सी टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाडाइन का प्रयोग किया जाता है और अमोनिया परक्लोरेट का ऑक्सीकारक रूप का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और दूसरे तथा चौथे चरण में द्रव प्रणोदक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, जिसमें कौन ईंधन द्रव के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो डाईमिथाइल हाइड्राजीन एवं एन टू ओ फोर मतलब नाइट्रस डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। अब देखिए चंद्रयान फर्स्ट को P S L V P S L V X L द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि चंद्रयान फर्स्ट को P S L V P S L V X L द्वारा प्रक्षेपित किया गया। अब चौथा है कि भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान, भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान, तो देखिए जिसको शॉर्टकट में जी एस एल वी बोला जाता है, इस उपग्रह को इनसैट सेकंड वर्ग को तुल्यकालिक हस्तांतरण कक्षा में स्थापित करने की क्षमता है। मतलब जो इनसैट एक क्या है, उपग्रह है, तो इस उपग्रह के वर्ग का जितना उपग्रह है उसको यह यान क्या कर सकता है, भूतुल्यकालिक कक्षा में भेज सकता है। उसके बाद है जी एस एल वी की प्रथम उड़ान सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो कहाँ पर है, श्रीहरिकोटा में है। और तो यही सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से 18 अप्रैल 2001 को 1540 किग्रा के जी सैट को प्रक्षेपित करके हुआ। इसका क्या हुआ, शुरुआत हुआ। कहाँ से हुआ, श्रीहरिकोटा से। किस उपग्रह को भेजा भेजा गया, तो जी सैट फर्स्ट को भेजा गया। जी एस एल वी भी तीन चरण वाला उपग्रह यान है। तीन चरण वाला उपग्रह यान कौन है, जी एस एल वी है। अब इसका तीनों चरण में बात करते हैं। तो प्रथम चरण में किसका प्रयोग होता है, तो प्रथम चरण में एच टी पी बी और अमोनियम परक्लोरेट का ऑक्सीकारक का प्रयोग होता है, ऑक्सीकारक का प्रयोग होता है। दूसरे चरण में प्रणोदक के रूप में द्रव प्रणोदक का प्रयोग होता है और एनसिमेट्रिकल डाई मिथाइल हाइड्रोजन का प्रयोग होता है, अनसिमेट्रिकल डाई मिथाइल हाइड्रोजन का प्रयोग होता है। और तीसरा चरण में यह कार्टोजेनिक तकनीक पर आधारित है। तीसरा चरण किस तकनीक पर आधारित है, कार्टोजेनिक तकनीक पर आधारित है। और कार्टोजेनिक तकनीक क्या होता है, तो अत्यंत निम्न तापमान पर, मतलब बहुत कम ताप तापमान पर द्रव हाइड्रोजन एवं द्रव ऑक्सीजन का प्रयोग किया जाता है। तापमान देख लीजिए, हाइड्रोजन को रखा जाता है माइनस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस नहीं दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस पर, और ऑक्सीजन को माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो सब यह दिया है, इस सबसे कभी क्वेश्चन नहीं बनेगा, तो इसको हम स्किप कर रहे हैं। अब सीधे आगे बढ़ रहे हैं और कुछ प्रमुख तथ्यों को देख रहे हैं, कुछ प्रमुख तथ्यों को देख रहे हैं। तो प्रमुख तथ्य में जो हमारा पहला तथ्य है वह क्या है, तो देखिएगा पहला तथ्य है कि।
तो देखिए बोला जा रहा है कि 19 अप्रैल 1975 को 19 अप्रैल 1975 को तत्कालिक सोवियत संघ, जो मतलब उस समय सोवियत संघ था, तो सोवियत संघ के बैकानूर प्रक्षेपण केंद्र से रॉस कॉस्मोस रॉस कॉस्मोस मतलब केवल कॉस्मोस दिया है यहाँ पर, पूरा नाम रॉस कॉस्मोस है। तो कॉस्मोस प्रक्षेपण यान के द्वारा प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को प्रक्षेपित किया गया। तो देखिए भारत का प्रथम उपग्रह कौन है, तो उसका नाम है आर्यभट्ट। इसको कब प्रक्षेपित किया गया था, तो उन्नीस सौ पचहत्तर में, वो भी उन्नीस अप्रैल को। और कहाँ से इसको प्रक्षेपित किया गया था, तो सोवियत संघ का जो बैकानूर प्रक्षेपण केंद्र है उसी से, और जिस यान द्वारा इसको प्रक्षेपित किया गया था, जिस रॉकेट के द्वारा, उसका नाम था रॉस केवल कॉस्मोस प्रक्षेपण यान था, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत में निर्मित प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण वाहन मतलब रॉकेट का नाम क्या है, जो भारत ने जिसका निर्माण किया है, तो उसका नाम है एस एल वी थ्री, अर्थात इसका फुल फॉर्म है सैटेलाइट लॉन्चर व्हीकल थ्री। और इसको श्रीहरिकोटा अर्थात समुद्र के किनारे से प्रक्षेपण किया गया था। और जिस उपग्रह को प्रक्षेपण किया गया था वह रोहिणी उपग्रह को प्रक्षेपण किया गया था। कब किया गया था, तो उन्नीस सौ नब्बे को प्रक्षेपित किया गया था। तो रोहिणी भारत का फर्स्ट उपग्रह नहीं है, बल्कि रोहिणी को भारत के भारत द्वारा बनाया गया फर्स्ट रॉकेट के द्वारा क्या किया गया है ना, प्रक्षेपित किया गया है, ठीक है। अब देखिए आगे बोला जा रहा है कि एक अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को, एक अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को जो भारत के चाचा है जिनका नाम है राकेश शर्मा, या क्या करते हैं, तो यह भारतीय अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा सोयुज नामक सोवियत यान से अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने। कौन? राकेश शर्मा गए थे और भारत के भूमि से नहीं गए थे, बल्कि सोवियत संघ के भूमि से गए थे, सोवियत संघ के यान पर ही बैठकर गए थे और यहीं अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय हैं। और एक मेरे माइंड में एक इनसे संबंधित बातें आ रहा था, आ रहा है। तो देखिए जब यह गए थे अंतरिक्ष में तो उस समय हमारे देश की जो प्रधानमंत्री हुआ करती थी या श्रीमती इंदिरा गांधी जी हुआ करती थी, और इन्होंने इनसे बात किया था तो और अंतरिक्ष से ही इन्होंने जवाब दिया था। इन्होंने पूछा था कि भारत कैसे दिखाई दे रहा है अंतरिक्ष थे, अंतरिक्ष से कैसे दिखाई दे रहा है भारत, तो राकेश शर्मा जी कहे थे कि सारे जहाँ से अच्छा हमको भारत दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो देखिए ये एक छोटी सी कंसेप्ट थी जिसको हमने शेयर किया है। तो अब देखिए आगे बोला जा रहा है क्या, आगे बोला जा रहा है कि INSAT second A, INSAT second A देश में बना पहला उपग्रह है। Question important, very very important. Bharat द्वारा बनाया गया पहला उपग्रह का नाम क्या है, छोड़ा गया पहला उपग्रह का नाम है आर्यभट्ट। भारत द्वारा बनाया गया पहला रॉकेट का नाम है क्या, तो एस एल वी थर्ड। और पहला उपग्रह का नाम है, उसका नाम है इनसैट सेकेंड ए, ठीक है ना। अब देखिए इसको कब बनाया गया, ठीक है ना, तो इसको बनाया गया है, नहीं इसको बनाया गया कब, इसको नहीं बताया जा रहा है, इसको कब भेजा गया इसको बताया जा रहा है। तो 10 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को, उन्नीस सौ बानवे को भेजा गया था, ठीक है ना। और ये भारत के भूमि से नहीं भेजा गया था, बल्कि कोरू कहीं पर कोई जगह है, कोरू से एरियन रॉकेट के द्वारा भेजा गया था। और इस तरह से इसी दिन क्या हो जा रहा है, भारत सैटेलाइट क्षमता निर्माण करने वाला देश बन जा रहा है, मतलब सैटेलाइट निर्माण करने की क्षमता रखने वाला देश की सूची में भारत खड़ा हो जा रहा है।
अब आगे देखिए, आगे बोला जा रहा है कि उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को, उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को अमेरिकी अंतरिक्ष यान कोलंबिया से कल्पना चावला जी कहाँ चली गई, अंतरिक्ष में चली गई और इस तरह से प्रथम महिला बन गई कल्पना चावला जी, जो हरियाणा राज्य से संबंधित है। यह कल्पना चावला कब गई थी, उन्नीस सौ संतानवे में। जिस रॉकेट से गई थी उसका नाम क्या है, कोलंबिया नाम है। और इस तरह से प्रथम भारतीय महिला जो अंतरिक्ष में गई उसका नाम है कोलंबिया। लेकिन इनका दुर्भाग्य था कि उसी रॉकेट में रॉकेट ब्लास्ट हो जाने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। तो भारत के लिए एक बहुत दुर्भाग्य की बात है कि ऐसे महान स्त्री का मतलब बलि चढ़ गया, वह भी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में। तो आगे देखते हैं, आगे बोला जाए 2003 को कोलंबिया अंतरिक्ष यान दुर्घटना में मारी गई कल्पना चावला की याद में मैट सेट श्रेणी के उपग्रह का नाम बदलकर कल्पना रख दिया गया, ठीक है ना। तो मतलब देखिए इनको संतानवे में भेजा जा रहा है और इनका 2003 में मृत्यु हो रही है। लगभग लगभग दोस्तों यह छः बरस तक अंतरिक्ष में विचरण कर रही थी या फिर अंतरिक्ष में थी, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है डेट याद रखना पड़ेगा, एक फरवरी 2003 को क्या हो रहा है, कल्पना चावला जी का मृत्यु हो जा रहा है और उन्हीं के याद में जो मैट सेट श्रेणी का सैटेलाइट था उनका नाम कल्पना सैटेलाइट रख दिया गया, ठीक है। अब देखिए देखिए अब हम बात करेंगे मून मिशन अर्थात चंद्रयान फर्स्ट के बारे में, ठीक है ना। ठीक है, तो देखिएगा बोला जा रहा है कि चंद्रमा फर्स्ट पर मौजूद मून मिनरल मैपर पर मैपर ने चंद्रमा की सतह पर जल की मौजूदगी की पुष्टि की। इसमें मतलब जो उपस्थित था जिसका नाम क्या है, moon mineral mapper, mapper map वाला है, यह एक मतलब कैमरा है जो मैप का कार्य कर रहा है, ठीक है, मतलब वहाँ का मैप या खींचा है, ठीक है ना। इसी ने किस चीज़ की पुष्टि किया है, तो जल की पुष्टि किया है। और देखिए बात किया जा रहा है कि पाँच जनवरी उन्नीस सौ चौदह को जो एक भेजा गया था उपग्रह जिसका नाम है क्या, तो इस दिन को प्रक्षेपित G S L V D five, D five में ये उपग्रह नहीं है यह रॉकेट है जी एस एल वी, मतलब P S L V, G S L V, सब जितना एस एल वी है सब उपग्रह, रॉकेट का नाम है, उपग्रह का नाम नहीं है। तो देखिए G S L V D five में किस इंजन का प्रयोग किया गया था, तो इंजन का प्रयोग स्वदेशी क्रायोजेनिक इंजन का प्रयोग किया गया है। और क्रायोजेनिक इंजन का मतलब होता है कि जो जिसका ईंधन टेम्परेचर के अनुसार चेंज किया जा सके, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर हमारा अंतरिक्ष चैप्टर भी खत्म हो जाता है। अब हम देखेंगे भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी के बारे में, मतलब कौन किधर मिसाइल बना दिया और कौन किधर मिसाइल छोड़ दिया, इसी के बारे में, ठीक है ना। तो देखिएगा भारत की रक्षा व्यवस्था का मुख्य लक्ष्य न केवल देश बल्कि पूरे उपमहाद्वीप में शांति एवं सुरक्षा का वातावरण बनाए रखना था। क्योंकि भारत जिस उपमहाद्वीप में विराजमान है उसमें सबसे शक्तिशाली देश भारत ही है, ठीक है ना। तो जिसके पास शक्ति है उसको तो एक शांति स्थापित करने के लिए चाहिए ना। तो देखिए बोला गया है कि ना सिर्फ अपने रक्षा के लिए बल्कि पूरे उपमहाद्वीप में शांति स्थापित करने के लिए इसको किस चीज़ का निर्माण करने की ज़रूरत थी, तो बोल सकते हैं मिसाइल का निर्माण करने की ज़रूरत थी या फिर रक्षा करने वाले उपकरणों की ज़रूरत थी, ठीक है। अब देखिए उन्नीस सौ अस्सी में, कब, उन्नीस सौ अस्सी में स्वतंत्र स्वतंत्र रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग का गठन हुआ। कहने का मतलब स्वतंत्र कहने का मतलब क्या है कि यह अपना शोध कर सकता है आसानी से, भारत सरकार इस पर कोई रोक टोक नहीं लगाएगी, ठीक है ना। तो देखिए चूंकि यह सरकारी डिपार्टमेंट ही है, लेकिन यह ना ही संसद के नियंत्रण में है, आ, इस यही बोला गया है, ठीक है ना। तो देखिए क्या बोला गया है, रक्षा अनुसंधान विभाग का स्थापना कब हुआ, तो 1980 में हुआ, 1980 में। उसके बाद रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्थान जिसका नाम क्या है, तो डीआरडीओ। डीआरडीओ आप आम तरह से खबरों पे सुनते होंगे कि डीओ डीआरडीओ ने या या मिसाइल बना दिया या चीज़ बना दिया, तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संस्था अर्थात डीआरडीओ, ठीक है ना। तो डीआरडीओ की स्थापना कब होती है, तो उन्नीस सौ पचासी में होती है, पचासी में। यहाँ पर विभाग है, विभाग का मतलब एक ब्रांच समझ सकते हैं, और यह अनुसंधान संस्था है मतलब एक कंपनी है, ठीक है ना। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं कि सिर्फ डीआरडीओ नहीं है बल्कि रक्षा से संबंधित और भी संस्था है जिसका नाम यहाँ पर दिया गया है, जैसे एनडीए। एनडीए इसका फुल फॉर्म होता है क्या चीज़, तो नेशनल डिफेंस एकेडमी होता है, अर्थात राष्ट्रीय रक्षा अकादमी। इसका कहाँ पर यह स्थापित है, तो यह खगड़ खगड़वासला में है, खगड़वासला में, ठीक है ना। उसके बाद naval college of engineering, naval college of engineering यह लोनावाला में है, लोनावाला में। उसके बाद है राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज, राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज यह कहाँ पर है, तो यह देहरादून में है, देहरादून में। उसके बाद है इंडियन मिलिट्री अकादमी, तो इंडियन मिलिट्री अकादमी है यह भी देहरादून में है। तो दो को देहरादून में है, दोनों में मिलिट्री आएगा, एगो मिलिट्री कॉलेज है, एगो मिलिट्री अकादमी है, ठीक है ना। उसके बाद रक्षा प्रबंधन संस्थान, तो रक्षा प्रबंधन संस्थान यह सिकंदराबाद में जाएगा। और एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज, तो एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज जोधपुर में है, और जोधपुर तो आपको मालूम ही होगा राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है। उसके अलावा इतना ही पर ख़त्म नहीं होगा, और भी है, ठीक है ना। तो जैसे Hindustan aeronautics limited, Hindustan aeronautics limited जो है यह बेंगलुरु में है। कहाँ पर है भाई, बेंगलुरु में। उसके बाद है garden reach ship builders limited, garden reach ship builders limited है, यह कोलकाता में है, कोलकाता में। उसके बाद गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड गोवा के बंदरगाह पर है, जिसका नाम अभी वर्तमान में क्या है, वास्को डी गामा बंदरगाह, ठीक है ना। अब देखिए माझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, तो यार एक एग्जाम में हम फंस गए थे, हमने मार दिया था कर्नाटक के मुंबई में है, ठीक है ना। तो इस तरह से छोटे छोटे प्रश्न हैं, तो इस पर ध्यान देना पड़ेगा, लेकिन नहीं होता है कि छोटा है पर घाव बहुत भेदा भेद करेगा, घाव बहुत भयानक करेगा। तो देखिए ये जल्दी दिमाग में नहीं खपता है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करता है ये सब छोटा छोटा, चूँकि ये सब विविध के अंतर्गत आने वाला है, ठीक है ना। अब देखिए भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड, तो भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड है यह बेंगलुरु में है। कहाँ पर है, बेंगलुरु में। और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड, तो भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है तो यह हैदराबाद में है, हैदराबाद में। मिश्र धातु निगम लिमिटेड कहाँ पर है, मिश्र धातु निगम लिमिटेड, तो यह हैदराबाद में है, ठीक है, हैदराबाद में। अब हम बात करते हैं प्रक्षेपण अस्त्र पर, माने मिसाइल पर, मतलब मिसाइल पर, ठीक है।
तो देखिए भारतीय मिसाइल कार्यक्रम क्या बोला गया, भारतीय मिसाइल कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी में ये जो हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति, भारत के बहुत अच्छे साइंटिस्ट, एक आदरणीय भारत का नागरिक जिनका नाम क्या है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, इन्हीं के द्वारा शुरू की गई क्या मिसाइल कार्यक्रम, मतलब रॉकेट बनाने की प्रणाली का विकास किया गया, ठीक है। अब देखिए समेकित निर्देशित प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत अग्नि, पृथ्वी, आकाश, त्रिशूल और नाग नामक पांच प्रक्षेपास्त्र प्रक्षेपास्त्र विकसित किए गए, ठीक है ना। मतलब एक कार्यक्रम चलाया गया, ठीक है ना। और जिसका नाम यहाँ पर देखिए समेकित निर्देशित प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम है। शॉर्टकट में यहाँ पर बोला गया है आईजीएम डीपी कार्यक्रम, ठीक है ना। तो इसके अंतर्गत पांच क्या किया गया था, मिसाइल का निर्माण किया गया था, जिसमें अग्नि है, पृथ्वी है, आकाश है, त्रिशूल है। कोई पूछ दे अग्नि का आ, खोज निर्माणकर्ता कौन है, तो अग्नि का निर्माणकर्ता, अग्नि नहीं पृथ्वी, पृथ्वी, पृथ्वी का निर्माणकर्ता, अग्नि को हमको पता नहीं है लेकिन पृथ्वी का एकदम पता है, अब्दुल कलाम आज़ाद जी किए थे। तो चलिए अब हम बात करते हैं एक एक के बारे में। तो यहाँ पर पहला है उसका नाम है अग्नि। तो अग्नि के बारे में क्या रिकॉर्ड है, तो देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर कोई है ना, तो यह है कि अग्नि कहाँ से कहाँ मार करने वाला मिसाइल है, ठीक है ना। तो देखिएगा यह भूमि से भूमि पर, जैसे आग भूमि से आसमान पर नहीं फैल-, फैलता है बल्कि भूमि से भूमि पर फैलता है, ठीक है। साथ ही साथ मध्य दूरी तक मारने वाला मिसाइल है, ठीक है ना। और कैसा मिसाइल है, तो बैलास्टिक मिसाइल है, मतलब जाकर जहाँ गिरेगा वहाँ ब्लास्ट करेगा, ठीक है। अब देखिए जो अग्नि श्रेणी है इसमें कुल तीन मिसाइल है, जिसमें एक को अग्नि फर्स्ट, अग्नि सेकंड और अग्नि थर्ड के नाम से जाना जाता है। इसका मारक क्षमता याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए आगे बात किया जाए कि यह कैसा मिसाइल है, तो यह क्या बोला गया कि यह परमाणु और परंपरागत दोनों प्रकार के विस्फोटकों को ले जा सकता है, ठीक है ना। मतलब इस पर परमाणु को भी लाद कर भेजा जा सकता है, ठीक है। आगे बोला जा रहा है पृथ्वी, तो पृथ्वी क्या है, तो यह जमीन से जमीन पर मार करने वाला कम दूरी का बैलास्टिक प्रक्षेपास्त्र है, बैलास्टिक मिसाइल है। मतलब अग्नि मध्यम दूरी का है या कम दूरी का है, यह भी पृथ्वी से पृथ्वी पर मारा जाएगा, ठीक है। इसके भी तीन संस्करण हैं, पहला का नाम अग्नि फर्स्ट, और यह थल सेना को, को क्या मतलब सौंप दिया गया है, या थल सेना का संस्करण है, ठीक है। मारक क्षमता मन करे तो याद कर लीजिए एक हज़ार किलोमीटर, ठीक है। और आयुध के साथ है मात्र 150 किलोमीटर जा सकता है, ठीक है ना। और उसके बाद देखिए नेक्स्ट है जिसका नाम है पृथ्वी सेकंड और पृथ्वी थर्ड। तो देखिए यह वायुसेना का संस्करण है, मतलब वायुसेना के लिए निर्माण किया गया है। मारक क्षमता इसका कितना है, 500 से 1000 किग्रा है, तो 500 से 1000 किग्रा के साथ है। उसके बाद पृथ्वी थ्री है, तो पृथ्वी थ्री यह नौसेना के लिए बनाया गया है, ठीक है। इसका वहन क्षमता कितना, मतलब कितना वजन लेकर जा सकता है, तो एक टन लेकर जा सकता है, एक टन तथा मारक क्षमता 350 केजी है, ठीक है। अब देखिए जो पृथ्वी है इसका प्रथम परीक्षण जो किया गया था यह कब किया गया था, तो पंद्रह फरवरी सॉरी पच्चीस फरवरी पच्चीस फरवरी नाइनटीन एटी एट को इसका चांदीपुर अंतरिम परीक्षण केंद्र में इसका क्या किया गया, परीक्षण किया गया। यह चांदीपुर भी राजस्थान में पड़ता है। अब देखिए।
अब हम बात कर लेते हैं आगे तो आकाश का, तो यह भी मध्य दूरी का है और हवा से हवा में, आकाश का मतलब ही होता है हवा, तो हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है जो एक साथ पांच विमान या मिसाइलों को निशाना बना सकता है। क्षमता इसके पास कुछ ज़्यादा है, लेकिन इसका जो मारक क्षमता है बहुत कम है, मात्र 25 किलोमीटर ये मार सकता है। अब देखिए इसके प्रणोदक में, मतलब इसमें ईंधन के रूप में एक सिद्धांत का प्रयोग किया है गया है जिसका नाम है राम जेट सिद्धांत। राम जेट सिद्धांत, अब ये राम जेट सिद्धांत कौन सिद्धांत है या तो हमको मालूम नहीं है। उसके बाद है त्रिशूल, तो त्रिशूल पर देखिए यह क्या है, निम्न स्तरीय त्वरित क्रिया से युक्त भूमि से हवा पर मार करता है। मतलब त्रिशूल चलाना हो तो जमीन पर खड़ा होकर आसमान में त्रिशूल चलाइएगा तो ठीक है, या जमीन से आसमान में मार करने वाला है। मारक क्षमता 500 मीटर से 9 किलोमीटर, मतलब बहुत कम, ठीक है ना। देखिए वर्तमान में त्रिशूल मिसाइल प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया है, अभी बंद किया गया है, ठीक है। अब देखिए त्रिशूल मिसाइल के स्थान लेने के लिए मैत्री मिसाइल का निर्माण किया जा रहा है, मैत्री मिसाइल का। उसके बाद है नाग, ठीक है ना। तो नाग में क्या है, तो यह टैंक भेदी, टैंक भेदी संचालित प्रक्षेपास्त्र है, मतलब टैंक को यह टुकड़ा टुकड़ा कर सकता है, ठीक है ना। तो टैंक भेदी संचालित क्या है प्रक्षेपास्त्र है, इसको दागो और भूल जाओ का नाम से भी जाना जाता है, अर्थात फायर एंड फॉरगेट के नाम से भी जाना जाता है। इसकी मारक क्षमता है वो कितनी है, चार किलोमीटर है, चार किलोमीटर। इसमें फोकल प्लेन रे तकनीक का प्रयोग किया गया है, फोकल प्लेन रे तकनीक का प्रयोग किया गया है, प्रयोग किया गया है। उसके बाद आगे बात करते हैं, अब देखिए अब बात करते हैं आगे जो हमारा है वह है कि कुछ अन्य मिसाइल के बारे में, कुछ अन्य प्रक्षेपास्त्र के बारे में। तो देखिए बोला जा रहा है कि यह एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे भारत और रूस ने मिलकर बनाया है, रूस और भारत ने मिलकर बनाया है। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है, 290 किलोमीटर है और यह टू पॉइंट एट मैक की गति से 200 से 300 किलोमीटर तक के परंपरागत और पारंपरिक और परमाणु हथियार ले जा सकता है। उसके बाद है ब्रह्मोस के तीन संस्करण, तीन संस्करण में एक जल, एक स्थल और एक नौसेना के लिए है। तो देखिए इस मिसाइल का नाम भारत की नदी ब्रह्मपुत्र और रूस की नदी मॉस्कवा, मॉस्कवा से मिलकर बना हुआ है, मॉस्कवा से मिलकर बना हुआ है। अब देखिए बात कर लेते हैं धनुष के बारे में। तो यह पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र का नौसैनिक संस्करण है, पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र का नौसैनिक संस्करण है। यह जर्मनी से, सॉरी, जमीन से जमीन पर मार करने वाला मिसाइल है और इसकी मारक क्षमता 350 किलोमीटर है। कितना है? 350 किलोमीटर है।
अब चलिए अब देख लीजिए, अब है अगला जिसका नाम है प्रधुम, प्रधुमन, प्रधुमन, ठीक है ना। तो देखिए यह एक इंटरसेप्ट प्रक्षेपणा मतलब मिसाइल है, प्रक्षेपास्त्र है, इंटरसेप्टर प्रक्षेपास्त्र है। यह दुश्मन के प्रक्षेपास्त्र को हवा में ही कम दूरी पर मार गिराता है, मतलब हवा में ही जला डालेगा। उसके बाद है अस्त्र, अस्त्र।
तो यह हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है, जिसका मारक क्षमता 25 से 40 किलोमीटर की है। मारक क्षमता कितना है अस्त्र का? तो 25 से 40 किलोमीटर है। और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि कहाँ से कहाँ मार करता है, तो हवा में, हवा से हवा में मार करता है। उसके बाद है इसे दिशा में ही, मतलब सॉरी, इसे देश में ही निर्मित हल्के लड़ाकू विमान तेजस के, तेजस पर तैनात किया गया है। तो किस पर तैनात किया गया इसको? तेजस पर। उसके बाद है सूर्य। तो सूर्य यह एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसका मारक क्षमता 5000 किलोमीटर है, ठीक है ना। अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है और यह अभी विकास हो रहा है या विकास की अवस्था में है। उसके बाद है पिनाक। तो पिनाक के बारे में बात कर लेते हैं कि यह जमीन से जमीन पर मार करेगा, ठीक है ना, और कम दूरी का है। और साथ ही साथ और इसका गुण क्या है, तो इसका और गुण यह है कि यह कम दूरी का बैरल रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है, बैरल रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है और इसकी मारक क्षमता 39 किलोमीटर की है, 39 किलोमीटर की है। उसके बाद है सागरिका। सागरिका के बारे में बात करते हैं तो यह समुद्र से छोड़े जाने वाला, समुद्र से छोड़े जाने वाला क्रूज मिसाइल है जो जमीन पर मार करता है, माने रहेगा समुद्र में छुपा हुआ और मारेगा जमीन पर। यह अग्नि थ्री का नौसैनिक संस्करण है और 26 फरवरी 2008 को समुद्र के भीतर से इसका पहला परीक्षण मतलब टेस्ट किया गया। अब है अन्य रक्षा उपकरण में, तो अन्य रक्षा उपकरण में पहला है अर्जुन। इसका विकास डीआरडीओ ने किया है, डीआरडीओ ने किया है। इसका अधिकतम गति 70 किलोमीटर प्रति घंटा है और इसकी क्षमता कितना है, दूरी क्षमता या मारक क्षमता तो 500 किलोमीटर का है। यह रात में भी सुगमता से काम कर सकता है, मतलब रात में भी मार कर सकता है। इसके बाद है तेजस। तो तेजस के बारे में बात कर लेते हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा विकसित यह पहला स्वदेशी हल्का लड़ाकू विमान है। तो पहला स्वदेशी हल्का लड़ाकू विमान कौन है? तेजस है, तेजस, तेजस। उसके बाद है जिसमें जी ई चार सौ चार अर्थात जनरल इलेक्ट्रिक इंजन लगा हुआ है। तेजस में कौन इंजन लगा हुआ है? तो जनरल इलेक्ट्रिक इंजन लगा हुआ है। भविष्य में इसमें भारत में, भविष्य में इसमें भारत में ही विकसित कावेरी इंजन का प्रयोग किया जाएगा। अभी कुछ और इंजन का प्रयोग किया जा रहा है, लेकिन भविष्य में कुछ और इंजन का प्रयोग किया जाएगा। इसकी गति को मत ध्यान में रखिए, ठीक है ना। उसके बाद नेत्र, मतलब नेत्र का मतलब तो आँख होता है ना, तो आँख मतलब यह विष्णु के जो त्रिशूल में आँख है उसके समान यह अस्त्र है। विष्णु नहीं, शिव के त्रिशूल में जो आँख होता है, तो देखिए इसको डीआरडीओ ने विकसित किया है, ठीक है ना। और यह एक चालक रहित विमान है, मतलब इस पर ड्राइवर नहीं चाहिए। इसका वजन कितना है तो मात्र डेढ़ किलो का है यह, और इसका उपयोग खुफिया जानकारी एकत्र करने में किया जाता है। उसके बाद है एन आई एस अरिहंत। अरिहंत क्या है तो भाई अरिहंत पनडुब्बी है। क्या है? परमाणु चालित पनडुब्बी है जो भारत में ही निर्मित किया गया है। उसके बाद है I N S Vikramaditya. Vikramaditya तो यह रूस से प्राप्त होने वाला, मतलब रूस से इसको खरीदा गया है, विमान वाहक पोत है, मतलब विमान को ढोने वाला पोत है। उसके बाद है ध्रुव, तो ध्रुव या दर्दों द्वारा विकसित एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है। इसकी अधिकतम गति 245 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो बस केवल याद रखिएगा, एडवांस लाइट मतलब हल्का हेलीकॉप्टर है। उसके बाद है गगन, तो यह एक वायु संचालन प्रणाली है, मतलब इसे आंधी का झोंका उत्पन्न किया जाएगा, जिसका निर्माण भारतीय विमान पतन प्राधिकरण, मतलब भारतीय विमान पत्तन प्राधिकरण और डीआरडीओ के द्वारा किया गया है, ठीक है ना। अब देखिए यह आसमान में विमानों की भीड़ कम करने और उसे रास्ते दिखाने के लिए, मतलब उसको उधियाने के लिए, ठीक है ना, उधियाने के लिए या रास्ते दिखाने के लिए आधुनिक जीपीएस से संचालित ए, सिंचा, ए, मतलब रास्ता उधियाने के लिए नहीं बोला जा सकता है, रास्ता दिखाने के लिए बोलना ज़्यादा उचित है। तो रास्ता दिखाने के लिए आधुनिक जीपीएस से संचालित ऑगमेंटेड, ऑगमेंटेड नेविगेशन प्रणाली है। उसके बाद देखिए Indra, I R M A Rani, Rashmi, Aparna आदि भारत के प्रमुख रडार हैं, रडार, रडार, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि किस सेना में क्या होता है, किसके बराबर क्या होता है।
तो थल सेना का सबसे बड़ा होता है वह जनरल होता है, उससे जो छोटा होता है वह लेफ्टिनेंट जनरल होता है, और उससे जो छोटा होता है उसका नाम है मेजर जनरल। तो सबसे बड़ा जनरल, उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल, उसके बाद मेजर जनरल होता है। ये तीन जनरल का नाम याद करिए थल सेना का कवर, ठीक है। तो एक जनरल, एक लेफ्टिनेंट जनरल, एक मेजर जनरल। अब देखिए, अब बात करते हैं वायुसेना में तीन सबसे जो बड़ा अधिकारी होते हैं उसमें, तो सबसे बड़ा सिंपली इसको याद रखिएगा चीफ मार्शल, ठीक है ना, चीफ मार्शल। उसके बाद है एयर मार्शल, ऐसे तो इसको पूरा बोला जाता है एयर चीफ मार्शल, मतलब चीफ खाली याद रखिएगा चीफ मार्शल, तब ये पकड़ में आएगा। तो एक चीफ मार्शल, एगो एयर मार्शल, एगो एयर वाइस मार्शल, या फिर केवल एगो वाइस मार्शल बोल सकते, एगो चीफ, एगो मार्शल, एगो वाइस मार्शल, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा एक एडमिरल, एक वाइस एडमिरल, एगो रियर, रियर एडमिरल, ठीक है ना। तो देखिएगा जल सेना में क्या जाएगा, एडमिरल, वाइस एडमिरल और रियर एडमिरल। उसी तरह वायुसेना में जाता है चीफ, उसके बाद एयर मार्शल, उसके बाद वाइस मार्शल, ठीक है। यह तीन गो सबसे बड़ा। इसके बाद देखिएगा इधर आइएगा स्थल सेना में, तो जो मेजर जनरल होता है उसके बाद आता है ब्रिगेडियर, इसके बाद ब्रिगेडियर, अरे ब्रिगेडियर, उसके बाद जो इधर है वायुसेना में, इसमें वाइस मार्शल के बाद आता है commodore, commodore, air commodore, air commodore, और इधर भी होता है कोमोडोर, ठीक है ना। उसके बाद इतना जो है इसमें देखिएगा तो कर्नल आता है, कर्नल के बाद लेफ्टिनेंट कर्नल आता है, उसके बाद मेजर आता है, उसके बाद कैप्टन आता है, उसके बाद लेफ्टिनेंट आता है, और एक है सेकंड लेफ्टिनेंट हो गया। तो पहले कर्नल, कर्नल से छोटा वाइस कर्नल जिसको लेफ्टिनेंट कर्नल भी बोला जाता है, उसके बाद मेजर, उसके बाद कैप्टन, उसके बाद लेफ्टिनेंट, उसके बाद सेकंड लेफ्टिनेंट। इधर आइएगा तो ग्रुप कैप्टन और एक है विंग कमांडर। जो विंग कमांडर अभिनव के बारे में तो सब कोई जानता होगा, तो वही ग्रुप कैप्टन के बाद आता है विंग कमांडर, उसके बाद स्क्वाड्रन लीडर, स्क्वाड्रन लीडर, उसके बाद है फ्लाइट लेफ्टिनेंट, फ्लाइट लेफ्टिनेंट, उसके बाद फ्लाइंग ऑफिसर, फ्लाइंग ऑफिसर और पायलट ऑफिसर। इधर आइएगा तो captain, commander, lieutenant commander, captain, commander, lieutenant commander, उसके बाद लेफ्टिनेंट कमांडर के बाद केवल लेफ्टिनेंट, उसके बाद सब लेफ्टिनेंट, उसके बाद एक्टिंग सब, एक्टिंग सब, उसके बाद हो गया लेफ्टिनेंट। तो यहाँ पर हमारा रक्षा खत्म हो गया। अब हम बात करेंगे समुद्र विज्ञान प्रौद्योगिकी के बारे में, ठीक है ना।
तो देखिएगा, बोला जा रहा है कि समुद्री क्षेत्र में अनुसंधान एवं विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उन्नीस सौ इक्यासी में महासागर विकास विभाग का स्थापना हुआ। क्वेश्चन बन सकता है कि भारत में महासागर विकास विभाग का स्थापना कब हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यासी में। किस लिए हुआ? तो समुद्री क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। अब देखिए इसमें अंटार्कटिका अनुसंधान अनुसंधान कार्यक्रम भी सम्मिलित है, ठीक है। तो देखिए आज तक भारत अंटार्कटिका में जितना किया है अनुसंधान, यह हो गया सबका लिस्ट, तो ठीक है। तो ग्यारह को किया है, ग्यारह को। तो देखिए पहला याद रखिएगा जरूर, और कोई याद रहे या ना रहे, पहला दूसरा कम से कम दो को याद कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद जो इधर इम्पोर्टेंट है उसको याद करने का कोशिश कीजिएगा, और हम चर्चा भी केवल इसी का करेंगे। तो देखिए पहला जो गया था अंटार्कटिका अभियान, यह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी में गया था और लगभग छः माह तक यह वहाँ पर अभियान रहा था और जून उन्नीस सौ बिरासी में वापस आ गया, ठीक है। दिसंबर इक्यासी में गया, जून में आया, ठीक है ना। और एम जे कासिम के नेतृत्व में गया था यह, ठीक है ना, एम जे कासिम के नेतृत्व में। तो दूसरा गया था वह दिसंबर बिरासी में और जून तिरासी में ये लौट कर आ गया और बी के रैना के अध्यक्षता में गया था यह, ठीक है ना। तो दो हो गया, इक्यासी से बिरासी, एक, एक बिरासी से तिरासी, ठीक है। अब देखिए जो गंगोत्री प्रथम केंद्र है अंटार्कटिका क्षेत्र में भारत का, किससे संबंधित? तो अनुसंधान से संबंधित। यह तीसरे अभियान के दौरान स्थापित किया गया था चौरासी में, और जो सदस्य थे वह गुप्ता जी थे, तो एच के गुप्ता है। तो याद रहना चाहिए प्रथम केंद्र गंगोत्री, ठीक है। दूसरा अस्थाई केंद्र कौन है? तो दूसरा अस्थाई केंद्र का नाम है मैत्री, मैत्री, मैत्री। और यह किस मिशन के अंतर्गत बना था? तो आठवां मिशन के अंतर्गत। कब गया था? तो एटी, एटी एट में गया था और अमिताभ सेन गुप्ता के, अमिताभ सेन गुप्ता जी गए थे, ठीक है ना। उसके बाद देखिएगा सोंधर, सोंधर जिसका मतलब होता है कि ध्वनि अभिज्ञान एवं दूरी प्रणाली स्थापित किया गया था, ठीक है ना। ध्वनि अभिज्ञान एवं दूरी प्रणाली, और ये ग्यारहवां मिशन के अंतर्गत जो गया था इक्यानवे से बानवे के बीच, और एम मुखर्जी के अध्यक्षता में गया था, ठीक है ना।
उसके बाद है अनु चिकित्सा एवं अनुसंधान के बारे में, तो देख लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रथम परखनली शिशु, ठीक है ना, वो भी भारत के अंतर्गत। तो देखिएगा प्रथम परखनली शिशु, सबसे पहले परखनली शिशु आपको मालूम है क्या बोलता है, तो देखिए निषेचन क्रिया होता है ना, वह परखनली में होता है और उसके बाद उसका माता के गर्भ में उसको डाल दिया जाता है निषेचन के बाद, ठीक है ना, तो उसी को परखनली शिशु कहते हैं। तो देखिएगा प्रथम जो भारत में परखनली शिशु जन्मा था वह कब जन्मा था, तो वह 6 अगस्त 1980 को जन्मा था। और कहाँ पर जन्मा था, तो किंग एडभा एडवर्ड मेमोरियल अस्पताल मुंबई में। सिंपली अस्पताल का नाम कभी नहीं पूछेगा, ज़्यादा से ज़्यादा पूछ सकता है तो कहाँ जन्मा था, मुंबई में। बच्चा का नाम रखा गया क्या, तो हर्षा नाम रखा गया, हर्षा। और अभिभावक कौन थे, तो एक का नाम था मतलब मणि था या लेडीज का नाम, और जेंट्स का नाम था श्याम जी चावला, श्याम जी चावला। और डॉक्टर साहिबा थी, उनका नाम था इंदिरा आहूजा, इंदिरा आहूजा। उसके बाद देखिए वृक्क के प्रत्यारोपण के बारे में बात करते हैं। किडनी को प्रत्यारोपण में तो मरीज थे, इनका नाम है षणमुखम, षणमुखम, षणमुखम। और किस दिन यह ऑपरेशन हुआ था, तो 1 दिसंबर 1971 में हुआ था, बेल्लौर में हुआ था, ठीक है। प्रथम परखनली बछड़ा के बारे में, वहाँ पर शिशु है, यहाँ पर बछड़ा है। तो देखिए यह प्रथम परखनली बछड़ा था जिसका जन्म डी आर ई करनाल में दिसंबर 1990 में हुआ। कहाँ पर हुआ केवल याद रखिएगा, तो करनाल में हुआ। कहाँ पर, करनाल में। अब बात करते हैं आगे, तो आगे कंप्यूटर का 15 नंबर अध्याय है। इस क्लास को हम यहीं पर ड्रॉप करेंगे। तो क्लास के प्रति आपका क्या रिएक्शन है, इसको कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। तो धन्यवाद।